जिला कांगड़ की डाड़ा सिवा की ग्राम पंचाय टीप्री में तब तम महौल तनापूर्ण हुआ जब मौके पर पुलिस पहुंची A.S.I. को घेर लिया और जम कर पीटा वो उसकी बर्दी भी फार दी महौल तनापूर्ण होने के बाद धरमशाला से A.S.P. और D.S.P. देरा भी पुलिस दल सहित मौके पर पहुंचे और ग्रामिनों को बड़ी मशक्कत के बाद सांथ करवाया गया आपको बता दें कि 35 साल के यूबक सुर्जीत कुमार की संदिक धालत में हुई मौत को लेकर मौत के परिजनों वो गाम के लोगों ने डाडा सिवा चौकी का घेराव किया और शब को जमेन पर रखकर पुलिस के खिलाफ रोश परदर्शन किया कई घंटों तक चले इस रोश परदर्शन के दौरान मौत के परिजन ये मांग कर रहे हैं कि जब तक मौत सुर्जीत कुमार की हत्यारों को पुलिस गिरफतार ना कर ले तब तक वे पीछे नहीं हटेंगे इस मामले पर पुलिस पर कारवाही नहीं करने के आरोब भी लगे हैं क्योंकि मृतक की 7 साल के बच्चे ने दिये वियान के अनुसार उसकी मां और गाम के ही एक व्यक्ति ने मिलकर उसके पिता की हत्या की है क्या हुआ था जोड़ से बोलो जोड़ से बोलो फिरी फिरी क्या हुआ या मारिया का देने तोन गोने और को नहीं करना है क्या पुआ ये और भूगते ना रिकिता ना है कोटें पर कुझ कुझ है अमारी के दोना ने रख्या ती जोग्या भूलिया फिरी मामी नहीं बोला कि चीप को मैं बोला मामी नहीं बोला फिर तक उसी बीड़ से हा तक उसी बीड़ से हा फिरी त्यों लगी युकी नहीं पेगी या उजवल हिमाचिल के लिए डाडा सीवा से वीरोड पोर्ट